नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूग चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सुभा उठते ही न करें ये पांच काम हर कार्य में आ सकती है बाधा दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंध तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं कहते हैं दिन की शुरुआत अगर अच्छी हो तो सारे काम सफल हो जाते हैं सुभा के समय जाने अंजाने में कई बार लोग कुछ ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जो उनके काम और सेहत को भी प्रभावित करती हैं शास्त्रों में कुछ ऐसे कारियों का जिक्र किया गया है सुभा उठने के बाद बिल्कुल नहीं करना चाहिए वरना सौभाग्य की जगह दुर्भाग्य साय की तरह पीछा करने लगता है आईए जानते हैं कौन से चार काम सुभा के समय करना अशुभ माने गये हैं आईना सुभा उठते ही अक्सर लोग पहले खुद को आईन में देखते जो वास्तु शास्त्र के अनुसार शुभ नहीं माना गया है सुभा उठने के बाद सबसे पहले भगवान के दर्शन करना चाहिए ऐसा करने से दिन की शुरुवात अच्छी होती है बंद घडी घडी से व्यक्ति का भाग्य जुडा होता है घर में बंद घडी बुरा समय आने का संकेत देती है शास्त्रों के अनुसार बंद घडी देखने से विवात की स्थिती पैदा हो सकती है दिन के हर काम में बाधा आ सकती है जूठे बर्तन सुठे बर्तन देखने से शरीर में सकारात्मक उर्जा का संचार कम हो जाता है शास्त्रों के अनुसार रात में ही कीचन साफ करके सोना चाहिए जूठे बर्तन रखने से घर में दरिदरता आती है परचाई मान्यता है कि सुभा उठने के बाद पहली नजर अपनी या अन्य की परचाई पर पढ़ना अच्छा नहीं होता परचाई देखना राहू का संकेट माना जाता है चाया देखने से मनुष्य में तनाव दर का मौहाल पैदा होता है दिनभर काम में मुश्किलें आती है सुभा की पहली नजर किसी हिंसक जानवर की तस्वीर पर नहीं पढ़ना चाहिए मान्यता है इससे रिष्टों में दूरिया आने लगती है साथी ही कार्यस्थल पर विवाद हो सकता है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवाद